Welcome back to my YouTube channel paper hacker. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे आपके यूनिट सेकंड है, ठीक है, सेकंड यूनिट के जितने भी आपके शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन है उनको हम एक एक करके डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हमने फर्स्ट यूनिट के फर्स्ट यूनिट के आपके शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन को हमने डिस्कस कर लिया है और लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन आपके उससे पहले हमने सबको इनको पढ़ लिया है। आज हम सेकंड यूनिट के जो भी आपके शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन है उनको एक एक करके डिस्कस करते हैं, ठीक है। यूनिट सेकंड क्वेश्चन नंबर आपका इलेवन है जो कि सेकंड यूनिट का फर्स्ट क्वेश्चन है, ठीक है। इससे पहले फर्स्ट यूनिट में आप हमने वन से टेन तक सभी एक एक करके पढ़ा था। कह रहा ऊष्मा का, ठीक है, ऊष्मा का एल्फा बीटा गामा अमीनो अम्लों पर प्रभाव समझाइए। एल्फा अमीनो अम्ल, बीटा अमीनो अम्ल और गामा अमीनो अम्ल, इन पर ऊष्मा का क्या प्रभाव पड़ता है या हीट का क्या प्रभाव पड़ता है, ठीक है, या इनको गर्म करने पर क्या होता है, ठीक है। कह रहा है explain the effect of heat on alpha beta and gamma amino acids, ठीक है। एक एक करके पढ़ेंगे। एल्फा बीटा एंड व गामा अमीनो अम्लों पर ताप का प्रभाव, क्या प्रभाव पड़ेगा इस हमने हमने पढ़ना है, ठीक है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे एल्फा अमीनो एसिड की, ठीक है। Alpha amino acid, alpha carbon जो होता है आपका, वो जिस कार्बन पे आपका फंक्शनल ग्रुप लगा होता है, ठीक है, जिस कार्बन पे आपका, मान लो ये आपका कार्बन है और ये क्या हो गया आपका कार्बोक्सिलिक, ठीक है, फंक्शनल ग्रुप है, क्या है आपका फंक्शनल ग्रुप। इसके पड़ोस वाले कार्बन को हम कहते हैं अल्फा कार्बन, इससे और दूर वाले कार्बन को हम क्या कहते हैं बीटा कार्बन, ठीक है। इससे और दूर वाले कार्बन को हम क्या कहते हैं गामा, इससे और दूर वाले कार्बन को हम कहते हैं डेल्टा, ठीक है। तो हमने क्या पढ़ना है अभी, ये तीनों कार्बन पढ़ना है, अल्फा बीटा और गामा, ठीक है। क्या पढ़ना है, अल्फा बीटा और गामा, ठीक है। इन पर आपको जो है हीट का इफेक्ट बताना है क्या होता है। तो फंक्शनल ग्रुप के पास वाला कार्बन क्या होगा आपका अल्फा कार्बन, उसके दूर वाला कार्बन क्या होगा आपका बीटा, और दूर वाला कार्बन क्या होगा आपका बीट गामा कार्बन होगा, ठीक है। तो सबसे पहले हम अल्फा अमाइनो एसिड के बारे में पढ़ेंगे। जब अल्फा अमीनो अम्ल को गर्म करते हैं तो इसके दो अणु परस्पर अभिक्रिया करके दो अणु जल निकालकर एक चक्रीय डाई एमाइड देते हैं। क्या करते हैं, एक चक्रीय यौगिक देते हैं जिसका नाम क्या होता है आपका डाई एमाइड। ये कब मिलता है, जब आपका अल्फा अमीनो एसिड, ठीक है, इसको क्या करते हैं गर्म करते हैं, तो इसके दो अणु परस्पर आपस में क्रिया करेंगे और क्या मिला मिलेगा, दो जल आपको जो है यहाँ से अणु के निकल जाएंगे, ठीक है। Minus two H two O यहाँ से आपका बाहर निकल जाएगा और एक चक्रीय यौगिक मिलेगा, ठीक है, चक्रीय यौगिक मिलेगा आपको, उसका नाम क्या होगा डाई एमाइड। क्या होगा डाई एमाइड, ठीक है। यानी कि दो जगह आपका इसमें एन एच ग्रुप लगा होगा। इस अभिक्रिया में अमीनो अम्ल का NH2 दूसरे अमीनो अम्ल के C double O H group से क्रिया करता है, ठीक है। इस अभिक्रिया में क्या होगा, एक अमीनो अम्ल का, ठीक है, एक अमीनो अम्ल का N H two, N H two group दूसरे अमीनो अम्ल के सी डबल ओ एच ग्रुप से क्या करेगा, अब क्रिया करेगा। और अब क्या होगा, इसमें दो मॉलिक्यूल जो है जल के आपके निकल जाएंगे और एक चक्रीय यौगिक आपको मिल जाएगा, ठीक है, साइक्लिक यौगिक आपको मिलेगा जिसे कहते हैं डाई एमाइड कहते हैं, ठीक है। अब देखो एल्फा अमाइनो एसिटिक एसिड क्या है, एल्फा अमाइनो एसिटिक एसिड, ये आपका वो कार्बन है जिस पर आपका फंक्शनल ग्रुप लगा हुआ है। सी डबल ओ एच क्या है आपका फंक्शनल ग्रुप, ठीक है। ये आपका पड़ोस वाला कार्बन है, इससे लगा हुआ आपका एन एच टू है, ठीक है, अमीन ग्रुप लगा हुआ है, इसलिए हो जाएगा ये कार्बन आपका अल्फा है, अल्फा से आपका N H two amine group लगा है तो हो जाएगा अल्फा अमाइनो, बाकी आपका ये एसिटिक एसिड, ठीक है, सी डबल ओ एच, ठीक है, दो कार्बन है तो नाम हो जाएगा अल्फा अमाइनो एसिटिक एसिड। दूसरा आपका ये यौगिक है, ठीक है, C H two N H two और सी डबल ओ एच सेम है, इसके दो मॉलिक्यूल हैं जो है आपस में ट्रीट हो रहे हैं, ठीक है, ये फर्स्ट है, ये सेकंड है। इनको क्या कर लिया, एक को घुमा लिया, एक को सीधा रखा, ठीक है, इस वाले को रोटेट कर लिया, सी डबल एच ऊपर आ जाएगा आपका, एन एच टू जो है नीचे आ जाएगा। अब ये आपस में क्रिया करेंगे, इनको हीट करा जाएगा तो क्या निकलेगा यहाँ से, इसका एक एच और इसका ओ एच क्या हो जाएगा एच टू ओ, इसका एक एच और एक एच ओ एच इसका, ठीक है। तो यहाँ से दो जो है आपके जल के अणु बाहर निकल जाएंगे, ठीक है, हीट करने पर क्या मिलेगा, एक आपको कुछ इस तरह से जो है <clears throat> चक्रीय यौगिक मिल जाएगा, ठीक है, सी एच टू और इधर भी आपका क्या है सी एच टू, और ये जो है यौगिक है आपका कैसा है, चक्रीय है, साइक्लिक फॉर्म में है, इसलिए क्या हो जाएगा साइक्लिक या चक्रीय, और नाम क्या है इसका डाई एमाइड, क्या है डाई एमाइड, ठीक है, जो कि आपका एक चक्रीय यौगिक है, ठीक है, और इसको ग्लाइसिन भी कहते हैं। कह रहा उपरोक्त चक्रीय डाई अमाइडों को डाई कीटो पिपराजीन भी कहते हैं। अब ये जो आपका डाई अमाइड है इसको क्या कहते हैं, डाई कीटो पिपराजीन, ठीक है, डाई कीटो पिपराजीन के नाम से भी इसको जानते हैं, ठीक है, साइक्लिक डाई अमाइड को। Next alpha amino propanoic acid, alpha amino propionic acid, ठीक है, प्रोपियोनिक एसिड। तो ये आपका क्या हो जाएगा, ये आपका फंक्शनल ग्रुप है, क्या है फंक्शनल ग्रुप। ये आपका कार्बन कौन सा हो जाएगा अल्फा, ये आपका कार्बन कौन सा हो जाएगा बीटा, ठीक है। तो अल्फा कार्बन से आपका एन एच टू ग्रुप लगा हुआ है, इसलिए हो जाएगा अल्फा अमाइनो। अब कार्बन है कितने, one two and three, three carbon के लिए क्या लगाते हैं प्रोपेन, ठीक है, और आपका सी डबल एच ग्रुप लगा हुआ है, जब ये आ जाता है तो ओइक एसिड लगा देते हैं, क्या लगा देते हैं ओइक एसिड लगा देते हैं, ठीक है। तो क्या हो जाएगा आपका एल्फा अमाइनो प्रोपो प्रोपियोनिक एसिड, ठीक है, प्रोपियोनिक एसिड हो जाएगा ये, ठीक। इसी तरह से आपका ये भी हो जाएगा, ये यहाँ तक एल्फा अमाइनो प्रोपियोनिक एसिड, ये दो मॉलिक्यूल आपस में ट्रीट करे, करेंगे, ठीक है, या इनको हम दोनों को क्या करेंगे हीट करेंगे।
हीट करने पे आपके दो मॉलिक्यूल जो है जल के यहाँ से निकल जाएंगे, दो मॉलिक्यूल जल के निकल जाएंगे और फिर से आपको एक चक्रीय यौगिक मिलेगा। क्या मिलेगा? फिर से आपको एक साइक्लिक यौगिक मिलेगा, ठीक है। इसका एक एच ले लो, यहाँ एच और इसको इस तरह से लिख लो, और इसका एक ओ एच और एक एच इसका, ठीक है, एच टू ओ एक यहाँ से निकल जाएगा। इसी तरह से इस पर दो हाइड्रोजन लगे हुए हैं, इनको इस तरह से लिख लो, यहाँ का ओ एच और एक एच ये, ठीक है। तो दो मॉलिक्यूल वाटर के यहाँ से रिमूव हो जाएंगे, माइनस टू एच टू ओ, और क्या हो जाएगा इनके बीच में ऑक्सीजन और नाइट्रोजन के बीच में बॉन्ड बॉन्डिंग हो जाएगी, ठीक है। तो ये आपको यौगिक मिलेगा, कैसा होगा आपका? साइक्लिक होगा, और ये होगा क्या? डाई अमाइड, ठीक है। क्या होगा आपका? डाई अमाइड, ठीक है। यानी कि इसमें दो जगह जो है आपके एन एच अमाइड ग्रुप लगे हुए हैं, इसलिए कहेंगे डाई अमाइड, ठीक है। और यौगिक कैसा है आपका? साइक्लिक है, तो क्या हो जाएगा? चक्रीय डाई अमाइड, ठीक है। नेक्स्ट, ओ नेक्स्ट आपका क्या है? एल्फा ब्यूटायरिक एसिड। क्या है? Butyric acid. ब्यूटेन कब लिखते हैं? जब चार कार्बन होते हैं। कार्बन कितने होंगे इसमें? चार कार्बन, ठीक है। ये आपका क्या है? फंक्शनल ग्रुप है। क्या है आपका? F G, functional group. Carbon number one, two, three और फोर, तो ये फंक्शनल ग्रुप है। पड़ोस वाला कार्बन क्या है? एल्फा, और एल्फा से क्या लगा आपका? एन एच टू, यानी कि अमीन ग्रुप, तो क्या हो जाएगा? एल्फा अमाइनो। अब चार कार्बन है और आपका वैसे तो क्या हो जाएगा? ब्यूटेन, ठीक है। वो एक, अब इसमें सी डबल एच ग्रुप जो कि आपका क्या होता है? कार्बोक्सिलिक एसिड होता है, इसका सफिक्स क्या लगा देते हैं? ब्यूटायरिक एसिड, ठीक है। तो इस, इसका क्या हो जाता है? ओ एक लगा देते हैं जहाँ पे आपका सी डबल एच ग्रुप मिलता है, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा आपका? ब्यूटायरिक एसिड हो जाएगा, ठीक है। ये दोनों आपके क्या है? एल्फा अमाइनो ब्यूटायरिक एसिड। जब इन दोनों को आपस में गर्म किया जाएगा तो यहाँ से आपके दो मॉलिक्यूल ऑफ वाटर दोबारा से रिमूव हो जाएंगे, ठीक है। यानी कि जल के दो अणु यहाँ से आपके दोबारा से निकल जाएंगे और क्या मिलेगा आपको? एक चक्रीय यौगिक मिलेगा। कैसा मिलेगा? चक्रीय यौगिक, ठीक है। इस तरह से इसका OH और इस नाइट्रोजन पे जो आपके हाइड्रोजन लगे हैं कुछ इस तरह से, एक हाइड्रोजन आपको यहाँ से रिमूव होगा और इसका OH और बाकी जो नाइट्रोजन पे आपके दो हाइड्रोजन लगे हुए हैं, एक हाइड्रोजन आपका यहाँ से, ठीक है। तो दो एच टू ओ मॉलिक्यूल यहाँ से निकल जाएंगे आपके और बन क्या जाएगा ये नाइट्रोजन और ऑक्सीजन का, ऑक्सीजन के बीच में जो है बॉन्ड बन जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर आपका एक अमाइड, अमाइड ये लगा हुआ है, दूसरा ये, दो इसमें अमाइड ग्रुप लगे हुए हैं, इसलिए हो जाएगा आपका डाई अमाइड। क्या हो जाएगा? डाई अमाइड। बाकी आपका यौगिक कैसा है? साइक्लिक है, रिंग फॉर्म में, इसलिए कैसा हो जाएगा? साइक्लिक, ठीक है। क्या हो जाएगा? साइक्लिक डाई अमाइड, ठीक है। तो यहाँ पर हमने पढ़ा था एल्फा वाले, ठीक है, एल्फा, ठीक है, amino, alpha amino acetic acid वाला हमने पढ़ा था।
उसके बाद एल्फा अमाइनो प्रोपियोनिक एसिड और एक आपका था एल्फा अमाइनो ब्यूटायरिक एसिड, ठीक है। तो ये तीनों आपके जो है हो गए। कह रहा था चक्रीय डाई एमाइड बनाना एल्फा अमाइनो एसिड का गुण होता है। क्या होता है, ये बात याद रखना है कि जो चक्रीय डाई अमाइड बनते हैं वो आपका एल्फा अमाइनो एसिड का, एल्फा अमाइनो एसिड का एक गुण होता है या इनकी प्रॉपर्टी होती है, ठीक है, चक्रीय डाई अमाइड बनाने का। सेकंड बीटा अमाइनो एसिड, ठीक है। अब आपका है बीटा अमाइनो एसिड, मतलब कि इसमें आपके कम से कम तीन कार्बन इसमें होंगे, ठीक है। कितने कार्बन होंगे आपके, कम से कम जो है तीन कार्बन होंगे। कह रहा है यदि कोई अज्ञात अम्ल गर्म करने पर NH3 निकालकर, क्या NH3 यानी कि अमोनिया रिमूव कर दे, क्या कर दे भाई, अमोनिया को बाहर निकाल दे और एक असंतृप्त, कैसा, असंतृप्त बसीय अम्ल दे, तो वह बीटा अमाइनो एसिड होगा। क्या होगा, बीटा अमाइनो एसिड होगा, ठीक है। अमोनिया को निकालकर और क्या करे, असंतृप्त मतलब क्या हो जाए, कार्बन कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड वाला मॉलिक्यूल आपको मिल जाए तो वह क्या होगा आपका, तो हम कहेंगे कि वह आपका बीटा अमाइनो एसिड होगा। क्या होगा, बीटा अमाइनो एसिड होगा, ठीक है। ये आपका आ गया बीटा अमाइनो प्रोपोनिक एसिड, ठीक है। तो ये आपका क्या है, फंक्शनल ग्रुप। क्या है आपका फंक्शनल ग्रुप, पहला कार्बन दूसरा कार्बन, ठीक है। <clears throat> पहले कार्बन को हम क्या कहते हैं, फंक्शनल ग्रुप के पड़ोस वाले कार्बन को अल्फा कहते हैं, उससे दूर वाले कार्बन को हम कहते हैं बीटा। क्या कहते हैं, बीटा। तो बीटा वाले कार्बन से आपका जो NH2 group लगा हुआ है या अमाइन ग्रुप लगा हुआ है, इसलिए ये हो जाएगा बीटा अमाइनो। और तीन कार्बन है आपके, कार्बन वन टू एंड थ्री, तो तीन कार्बन के लिए लिखते हैं हम प्रोपेन, ठीक है। और सी डबल ओ ग्रुप लगा हुआ है, इसलिए क्या हो जाएगा, प्रोपेनिक एसिड, ठीक है। तो बीटा अमाइनो प्रोपियोनिक एसिड को गर्म करते हैं, ठीक है। <clears throat> जब इससे अज्ञात अम्ल, कोई अज्ञात अम्ल, ये इसका नाम नहीं पता है, ठीक है, लेकिन है क्या आपका बीटा अमाइनो प्रोपेनिक एसिड। तो इसको जब आप गर्म करोगे तो क्या होगा, यहाँ से आपका NH3 निकल जाएगा। क्या निकल जाएगा आपका, NH3 निकल जाएगा, ठीक है। ये आपका क्या है, NH2, क्या है आपका NH2। और इस कार्बन से जो आपके दो हाइड्रोजन लगे हुए हैं, ठीक है, क्या लगा हुआ है आपका, दो हाइड्रोजन जो है यहाँ से लगे हुए हैं, तो एक हाइड्रोजन आपका यहाँ से इसके साथ में जो है बाहर निकल जाएगा, ठीक है। दो दो चार, ये नहीं सॉरी, इस वाले कार्बन पे आपके जो दो हाइड्रोजन लगे हुए हैं, ठीक है, एच एच, तो इन वाले कार्बन का एक हाइड्रोजन जो है आपका यहाँ से इधर आ जाएगा और ये बॉन्ड टूटेगा, तो यहाँ पर मान लो क्या आ गया, माइनस का चार्ज आ गया, यहाँ पर क्या आ गया मान लो प्लस का चार्ज, तो इन दोनों कार्बन के बीच में क्या हो जाएगा, डबल बॉन्ड बन जाएगा, ठीक है। दोनों कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड बन जाएगा ये वाला, ठीक है। और यहाँ से ये बॉन्ड टूट जाएगा और इधर वाला ये एक हाइड्रोजन लगा हुआ है सी एच टू, यहाँ से एक हाइड्रोजन निकल जाएगा, तो क्या हो जाएगा आपका एन एच थ्री बाहर निकल जाएगा, ठीक है। क्या निकल जाएगा, एन एच टू है, एक कार्बन एक हाइड्रोजन आपका यहाँ से मिल जाएगा, तो क्या हो जाएगा एन एच थ्री बाहर निकल जाएगा और क्या मिलेगा आपको असंतृप्त, क्या असंतृप्त आपको बसीय अम्ल मिल जाएगा, ठीक है। ये आपका सी डबल एच ग्रुप लगा हुआ है, इसलिए क्या हो जाएगा एसिड, तो ये आपका हो जाएगा एक्रेलिक एसिड। इसको क्या कहते हैं, एक्राइलिक एसिड के नाम से जानते हैं, ठीक है। C H double one C H C H double one C H dot C double O H, acrylic acid, ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट आपका दे रखा है, ये आपका क्या है, फंक्शनल ग्रुप है दोबारा से। ये आपका first carbon, second and third, first carbon alpha beta, और आपका आपका क्या हो जाएगा, एल्फा बीटा गामा, ठीक है। तो यहाँ पर क्या लिखा है, बीटा अमाइनो ब्यूटारिक एसिड, ठीक है। क्या है, बीटा अमाइनो ब्यूटारिक एसिड। लेकिन ये जो आपका NH लगा हुआ है, ये आपका लगेगा कहाँ, ये आपका यहाँ पर लगा होगा NH2, ठीक है। NH2 आपका यहाँ ना लगा होगा, ठीक है। यहाँ आपका CH3 लगा हुआ है और एक बॉन्ड जो है इस वाले कार्बन से लगा हुआ है, इसलिए NH2 आपका कहाँ होगा, इस वाले कार्बन पे, ठीक है। फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ, एक थर्ड वाले कार्बन पे आपका NH2 लगा होगा, और ये क्या हो जाएगा आपका एल्फा, और ये क्या हो जाएगा आपका बीटा, यानी कि बीटा कार्बन पे आपका NH2 लगा होगा, ठीक है। और बाकी आपका ये क्या है, फंक्शनल ग्रुप है, ठीक है। क्या है, फंक्शनल ग्रुप। तो क्या हो जाएगा, बीटा अमाइनो और चार कार्बन है के लिए क्या हो जाएगा, butyric acid, beta amino butyric acid. जब इसको आप हीट करेंगे, गर्म करेंगे, तो यहाँ से भी आपका क्या हो जाएगा, NH3, यानी कि अमोनिया निकल जाएगी। किस तरह से निकलेगी भाई, ये आपका NH2 group लगा हुआ है, यहाँ नहीं लगा हुआ है, और इस वाले कार्बन पे जो आपके दो हाइड्रोजन लगे हुए हैं, ठीक है, दो हाइड्रोजन जो आपके पड़ोस वाले कार्बन पे लगे हुए हैं, ये वाला बॉन्ड जो है यहाँ से हाइड्रोजन का बॉन्ड टूटेगा और यहाँ से ये वाला बॉन्ड टूटेगा, ठीक है। तो यहाँ से जो हाइड्रोजन है वो H plus की फॉर्म में बाहर निकल जाएगा, और यहाँ पर, यहाँ पर जो अमोनिया है वो माइनस की फॉर्म में बाहर निकलेगा। तो इस कार्बन पे माइनस का आ जाएगा, इस कार्बन पे आपका प्लस का प्लस आ जाएगा, ठीक है। तो इन दो कार्बन के बीच में क्या आ जाएगा आपका, दो बॉन्ड बन जाएंगे। एक तो पहले से बना हुआ था, एक बॉन्ड तब बनेगा जब इस वाले कार्बन का हाइड्रोजन का बॉन्ड टूटेगा और इस कार्बन नाइट्रोजन का बॉन्ड टूटेगा, तब एक बॉन्ड बनेगा। तो इनके बीच में आपके डबल बॉन्ड बन जाएगा। कितना बन जाएगा आपका, डबल बॉन्ड बन जाएगा, ठीक है। तो ये भी कैसा है आपका एक, ठीक है, अनसैचुरेटेड, ठीक है, कैसा है, अनसैचुरेटेड फैटी एसिड, ठीक है, असंतृप्त वसीय अम्ल है। ये हो गया आपका बीटा अमाइनो एसिड, ठीक है, जिसमें हमने प्रोपोनिक एसिड और ब्यूटारिक एसिड पढ़ा। थर्ड आपका कह रहा है गामा अमाइनो एसिड, क्या है आपका, गामा अमाइनो एसिड। ये गर्म करने पर चक्रीय मोनोअमाइड देते हैं, क्या, मोनोअमाइड या लैक्टम देते हैं। वह एक अणु जल का निरीकरण होता है, क्या होता है, एक अणु जो है जल का निरीकरण यानी कि निकलता है, क्या होता है, यानी कि माइनस एच टू ओ निकलेगा, केवल एक ही अणु जो है जल का निकलेगा, ठीक है। तो किस तरह से इनका फॉर्मेशन होता है, इनको क्या करना है, जो आपका गामा अमाइनो एसिड होता है जब इनको गर्म करते हैं, ठीक है, क्या होता है, चक्रीय मोनोअमाइड देते हैं। क्या होते हैं, चक्रीय मोनोअमाइड, यानी कि इनका जो यौगिक बनेगा वो कैसा होगा, चक्रीय होगा और कैसा होगा, मोनोअमाइड होगा या लैक्टम होगा, ठीक है। और जल का एक अणु जो है यहाँ से निकलता है, किस तरह से निकलेगा, गामा अमाइनो ब्यूटायरिक एसिड, ठीक है, यानी कि इसमें चार कार्बन जो है आपके प्रेजेंट होंगे और ये आपका सी डबल एच ग्रुप लगा हुआ है, एल्फा बीटा गामा, ठीक है, क्या हो जाएगा, एल्फा बीटा गामा, तो ये आपका गामा अमाइनो ब्यूटायरिक एसिड हो जाएगा। यहाँ एन एच थ्री यहाँ ना लगकर कहाँ लगेगा, यहाँ सी एच थ्री और यहाँ पर आपका क्या लगेगा, एन एच टू, ठीक है, कहाँ लगेगा आपका एन एच टू जो है आपका यहाँ पर लग जाएगा, ठीक है। ठीक, एल्फा हो गया आपका, बीटा हो गया और गामा, यानी कि गामा पे अमाइनो एसिड लगा, गामा अमाइनो ब्यूटारिक एसिड जो एन एच टू ग्रुप लगा है वो आपका कहाँ लगेगा, गामा पोजीशन पर लगेगा, तभी होगा आपका गामा अमाइनो ब्यूटारिक एसिड। और बाकी आपके चार कार्बन है, one carbon, carbon number one two three one two three और फोर, मीन्स ये जो आपका इतना दे रखा है ये गलत है आपका, ठीक है, यहाँ ये नहीं होगा, इतना पोर्शन जो है आपका नहीं होगा। कार्बन कितने होंगे आपके, four, one two three four, और इसी कार्बन से आपका क्या लगा होगा, एन एच टू, ठीक है, क्या लगा होगा, एन एच टू, ये आपका कार्बन नहीं है, ठीक है। तो कार्ब कितने कार्बन हो गए आपके, चार कार्बन हो गए, ठीक है। अब ये क्या हो जाएगा आपका एल्फा और बीटा और ये हो गया आपका गामा, ठीक है। तो गामा पोजीशन पर आपका क्या लगा हुआ है, एल्फा N H two group लगा हुआ है, तो हो जाएगा अमाइनो ब्यूटारिक एसिड, चार कार्बन है। अब इनको क्या करना है, गर्म करने पर क्या देते हैं, चक्रीय मोनोअमाइड देते हैं, इनको थोड़ा सा हीट कर दो और निकलता क्या है, एक अणु जल निरीकरण होता है, जल का एक अणु जो है यहाँ से बाहर निकल जाता है, ठीक है, माइनस एच टू ओ यहाँ से बाहर निकल जाएगा और आपका क्या बनेगा, मोनोअमाइड, यानी कि इनमें केवल एक ही जगह जो है एन एच ग्रुप लगा होगा, ठीक है, एक जगह जो है आपका एन एच टू ग्रुप लगा होगा। अब देखो यहाँ से एच टू ओ जो है आपका बाहर निकलेगा, वो किस तरह से निकलेगा, यहाँ पर जो आपका एन एच टू ग्रुप लगा हुआ है, ठीक है, एन एच टू ग्रुप लगा हुआ है, C H two, C H two, और यहाँ से आपका एक ओ एच आपका यहाँ से निकल जाएगा और एक एच आपका जो है यहाँ से निकल जाएगा, ठीक है। फर्स्ट सेकंड, ये आपका एन एच टू कहाँ लगा है, यहाँ पर।
N H two, तो एक एच आपका एन एच टू से निकल जाएगा और एक ओ एच आपका सी डबल ओ एच ग्रुप वाले से निकल जाएगा। तो यहाँ से क्या निकल जाएगा आपका माइनस एच टू ओ, ठीक है, क्या निकल जाएगा माइनस एच टू ओ, बन क्या जाएगा C H two C H two C H two C double O H C O, ठीक है, C H two C H two C H two और यहाँ से C H two C H two C H two और सी ओ, इतना आपका जो है बचा रहेगा, ठीक है। और ये जो आपका एन एच टू है, ठीक है, क्या है एन एच टू, ये क्या हो जाएगा आपका एन एच में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है, एन एच, और ये बन जाएगा आपका गामा ब्यूट्रोलैक्टम, गामा ब्यूट्रोलैक्टम बन जाएगा आपका, ठीक है, गामा अल्फा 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 बीटा और गामा, ठीक है, ये नहीं, ये फर्स्ट कार्बन है, तो अल्फा बीटा गामा क्या बन जाएगा आपका गामा ब्यूट्रोलैक्टम बन जाएगा, ठीक है। ये था आपका गामा अमाइनो एसिड का, ठीक है, क्या था गामा अमाइनो एसिड। तो इसमें हमने जाना था कि जो आपके अल्फा beta गामा अमाइनो acid होते हैं, क्या अल्फा बीटा और गामा अमाइनो एसिड होते हैं, ठीक है, इनका हीट, हीट करने पर या इनका ताप, इनका तापमान पर क्या प्रभाव पड़ता है इन पर, ठीक है, इनको हीट का, हीट करने पर इन, इनका क्या होता है या टेम्परेचर का इन पर क्या प्रभाव पड़ता है, टेम्परेचर का इन पर क्या इफेक्ट होता है, ये हमने पढ़ा था इसमें, ठीक है। उम्मीद करते हैं आपको समझ में आया होगा alpha amino acid, beta amino acid और गामा अमाइनो एसिड। मिलते हैं अगले वीडियो में, बने रहिए हमारे साथ। Thanks for watching and share the video.